आज हमें पढ़ना है NIOS Class-10 English202 का चैप्टर नंबर 27, 27 लास्ट चैप्टर है। तो चैप्टर का नाम है The Parrot Who Wouldn't Talk। Do you have a pet? क्या आपके पास पालतू जानवर है? At some point of time we have all had a pet और वांटेड वन। किसी समय हम सभी के पास एक पालतू जानवर होता है या एक चाहिए होता है हमें। Having a pet is not just fun. पालतू जानवर रखना सिर्फ एक मज़ेदार नहीं है। A pet needs proper care and attention. एक पालतू जानवर को उचित देखभाल और ध्यान देने की आवश्यकता होती है। If it has to be trained that's a way of doing in. कह रहे कि अगर आप इसे प्रशिक्षित करना चाहते हैं, ट्रेन करना है आपको, तो इसे करने का एक तरीका होता है, उस तरीके से इसे ट्रेन कर सकते हो, जो भी आपका पेट हो। In this story which is written in the first person, the author's aunt decide to keep a parrot as a pet. इस कहानी में जो पहले लिख-, अ, पहली व्यक्ति में लिखी गई है, लेखक की चर्चा ने, मतलब लेखक के चाची ने तोते को पालतू जानवर के रूप में रखने का फैसला किया है। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा इसमें कि in this story which is written in the first person, ठीक है, और author's aunt decide to keep a parrot as a pet. She also decide to teach it how to talk. वह ये भी, अ, सिखाने के लिए डिसाइड करती है कि उसे कैसे बात करते हैं, है ना। How successful is she in her efforts, तो वह अपने प्रयासों में कितनी सफल है। रीड दिस ह्यूमरस, मतलब funny story by the well known author Ruskin Bond to find out. Ruskin Bond ने ये स्टोरी लिखी है, ठीक है, इसे जानने के लिए देखते हैं क्या है। तो रस्किन बॉन्ड के बारे में अगर हम बता, बात करें तो रस्किन बॉन्ड बहुत फेमस राइटर हैं, स्टोरीज लिखते हैं ये, बहुत सारी बुक्स हैं इनकी। Objective, read and enjoy humorous story, एक फनी स्टोरी को पढ़ना और एंजॉय करना देखेंगे हम इसमें। यूज मोडेल्स, मोडेल्स सीखेंगे हम। Use the present perfect continuous tense and past perfect continuous tense. Perfect continuous tense हम देखेंगे प्रेजेंट और पास्ट का। Write a short paragraph describing a person, एक शॉर्ट पैराग्राफ जो है किसी व्यक्ति के बारे में बताते हैं, वो सीखेंगे हम। Analyse the situation critically in order to make a decision, निर्णय लेने के लिए किसी स्थिति का गंभीर रूप से विश्लेषण करना देखेंगे।
आइडेंटिफाई राइमिंग वर्ड्स, राइमिंग वाले जो वर्ड्स होते हैं उसको आइडेंटिफाई करेंगे। Make request and give order and instruction, अनुरोध करना, आदेश देना या निर्देश देना हम देखेंगे। समराइज द टेक्स्ट, पाठ को संक्षेप में प्रस्तुत करेंगे, हम दिखाएंगे। Relate to the feeling and recognise the needs of pets, भावनाओं से संबंधित हो, है ना, पालतू जानवरों की जरूरतों को पहचानेंगे। Infer the role of humour in conveying a message, संदेश देने के में, संदेश देने में हास्य की भूमिका का अनुमान लगाएंगे। मतलब आप कोई मैसेज दे रहे हैं तो उसमें हंसी वाली बात भी होनी चाहिए, उसके बारे में हम देखेंगे। इनहेंस योर वोकेबुलरी, अपनी जो वर्ड मीनिंग है उसको बढ़ाएंगे। तो लेट अस रीड देखते हैं इसमें। यू आर नो ब्यूटी, तुम तुम्हें या तुम कोई सुंदर नहीं हो। कांट टॉक, बात नहीं कर सकते हो। कांट स्टिंग, गा, सॉरी कांट सिंग है, गा नहीं सकते। कांट डांस, नाच नहीं सकते। With these words Aunt Ruby would taunt the unfortunate parakeet, है ना, who glared morosely at everyone from his ornamental cage at one end of the long veranda of Granny's bungalow in North India. तो इन शब्दों के साथ चाची जो रूबी थी दुर्भाग्यपूर्ण तोते को ताना मारती है, जिसने उत्तर भारत में दादी के बंगले में लंबे बरामदे के एक छोर पर अपने सजावटी पिंजड़े में या पिंजड़े से सभी को बुरी तरह से देखा। इन those distant days, उन दूर के दिनों में, ऑलमोस्ट एवरीवन, लगभग सभी, इंडियन और यूरोपियन, भारतीय या यूरोपीय, केप्ट पेट पैरट और पैराकीट और love bird as some of the smaller ones were called. कह रहे हैं कि भारतीय या यूरोप, यूरोपीय एक पालतू तोता या तोता, है ना, या लव बर्ड रखते थे, जैसा कि कुछ लोग, आ, कुछ छोटे लोगों को कहा जाता है। देखते हैं हम आगे। Sometimes these birds became great talkers or rather mimics and would learn to recite entire mantras, religious chant है जो मंत्रा कहते हैं, और admonitions to the children of the house such as पढ़ो बेटा पढ़ो, study child study, or the benefit of boys like me, don't be greedy, don't be greedy. These expressions were of course picked by the parrot over a period of time after many repetitions by some member of the household who had taken on the task of reaching the bird to talk. कह रहे हैं कभी-कभी ये पक्षी महान बात करने वाले बन जाते थे या बल्कि नकल करते थे और घर के बच्चों को पूरे मंत्र, धार्मिक मंत्र या नसीहतें सुनाना सीखते थे, जैसे पढ़ो बेटा पढ़ो, बच्चे को अध्ययन करने के लिए बोलते हैं, वो भी सीख जाते थे, वो भी बोलने, बोलने लगते थे कि पढ़ो बेटा पढ़ो, या मेरे जैसे लड़कों को लाभ के लिए, लालची मत बनो, लालची मत बनो। ये जो सारे वर्ड्स हैं ये तोता सुन के सुनते है ना, वो क्या करता है, रट लेता है। निश्चित रूप से इन भावों को तोते द्वारा समय की अवधि में घर के किसी सदस्य द्वारा कई दोहराव, मतलब बार बार बोलने के कारण उठाया जाता। तो पक्षी को भी बात करने का सीखना, मतलब वो भी सीख जाते थे और ऐसा बोलने लगते थे, बात करना सिखाने का काम किया। तो ये भी जो आंटी थी रूबी आंटी, ये भी तोते को सिखाती थी बार बार बोलकर। But our parrot refuse to talk, लेकिन हमारे तोते ने बात करने से मना कर दिया। Had, uh, he had been bought by Aunt Ruby from a bird teacher who would visit to the houses on our road selling caged birds ranging from colorful, you know, budgery, uh, budgerigars to chirpy little munias and even common sparrows that had been daubed with paint and passed off as some exotic species. कह रहे हैं कि उसे रूबी चाची ने एक पक्षी पकड़ने वाले से खरीदा था जो हमारी सड़क पर सभी घरों का दौरा करता था, मतलब फेरी वाला था, रंगीन बुक्की गारों से लेकर चिड़चिड़ी छोटी मुन्नियों तक, और यहाँ तक कि आम गौरैयों को भी बेचता था जिन्हें पेंट से रंगा गया था और कुछ के रूप में पारित किया गया था, है ना। चलो आगे देखते हैं। Neither granny or grandfather were keen on keeping caged birds as pets, but Aunt Ruby threatened to throw a tantrum if she did not get her way, and Aunt Ruby's tantrums were dreadful to behold. Anyway, she ins- insisted on keeping the parrot and teaching it to talk. कह रहे हैं कि विदेशी प्रजातियां जो थी वो भी बना देता था कलर लगा के, है ना। यही था हमारा, विदेशी प्रजातियों को कलर लगा के बना देता था। न तो दादी और न ही दादाजी पिंजरे में बंद पक्षियों को पालतू जानवरों के रूप में देखने के लिए उत्सुक थे। मतलब दादाजी चाहते थे कि इन्हें बंद नहीं रखना चाहिए, लेकिन आंटी रूबी ने धमकी दी कि अगर उसे रास्ता नहीं मिला तो वह एक नखरे फेंक देगी, और चाची रूबी के नखरे देखने के लिए भयानक थे। वैसे भी उसने तोते को रखने और बात करने के लिए सिखाने पर जोर किया, मतलब जोर दिया। मतलब ये रूबी कहती चाहती थी आंटी जी कि उसे यहीं रखें, और बहुत नखरा था कि नहीं इसे तो हम ऐसे ही रखेंगे, और उसे बोल बोल कर सिखाती थी। But the bird took an instant dislike to my aunt and restricted all her blandishments. Kiss kiss Aunt Ruby would coo, putting her face close to the bars of the cage. लेकिन चिड़िया ने मेरी मौसी को तुरंत नापसंद कर दिया <laughs> और सभी निंदाओं का विरोध किया। किस किस चाची रूबी ने अपना चेहरा पिंजरे की सलाखों के पास रख दिया, ठीक है। But the parrot would back away, its BB sorry beady little eyes getting even smaller than anger at the prospect of being kissed by Aunt Ruby.
कह रहे हैं कि लेकिन तोता पीछे हट जाता था जब वो सलाखों के पास जाती थी ना किस करने के लिए, तो वो हट जाता था, मतलब तोता हट जाता था। माटी रूबी द्वारा चुने जाने की संभावना पर क्रोध से उसकी छोटी छोटी आंखें और भी छोटी हो जाती थी, मतलब वो गुस्से में ऐसा करता था। चलो, और वह अवसर पर यह बिना किसी चेतावनी के आगे बढ़ा और मेरी मौसी का चश्मा उसकी नाक से गिरा दिया। And on one occasion it lunged forward without warning and knocked my aunt's spectacles off her nose. After that Aunt Ruby gave up her uh, endearments and became quite है ना hostile toward the poor bird, making faces at it and calling out, can't talk, can't talk, can't sing, can't dance and other nasty comments. कह रहे हैं उसके बाद मामी रूबी या चाची रूबी ने अपने प्यार को त्याग दिया, अब प्यार नहीं करती थी और बेचारी चिड़िया के प्रति काफ़ी शत्रुतापूर्ण हो गई थी, मतलब झगड़ालू हो गई थी, मतलब कह सकते हैं एंटी हो गई थी। उस पर मुंह बनाकर और बात नहीं कर सकती थी, बात नहीं कर सकती थी, गा नहीं सकती थी, नाच नहीं सकती थी और अन्य भद्दे कमेंट्स करती थी, मतलब उसको बुरा भला बुरा भला कहना शुरू कर देती थी, गलत गलत कमेंट पास करने लगी थी। It fell upon me then 10 years old to feed the parrot and it seemed quite happy to receive green chilies and ripe tomatoes from my ha- uh, hands, these delicious delicacies being supplemented by slice of mango, for it was then the mango season. ये कह रहे हैं कि ये तोते को खिलाने के लिए मुझ पर गिर गया, तोते को खिलाने के लिए, और ये मेरे हाथों से हरी मिर्च और पके टमाटर पाकर काफ़ी खुश लग रहा था। इन व्यंजनों, मतलब ये जो खाना पीना का सिस्टम था, उसको आम के स्लाइस द्वारा पूरा किया जाता था, मतलब इसके बाद आम के टुकड़े दिए जाते थे खाने के लिए, ठीक है। चलो, क्योंकि उस समय आम का मौसम था। This is, uh, this also gave me an opportunity to consume a couple of mangoes while feeding the parrot. मुझे, uh, मुझसे, सॉरी, इससे मुझे तोते को खिलाते हुए एक दो आम खाने का मौका भी मिला। One afternoon while everyone was indoors enjoying a siesta, एक दोपहर जब सभी घर के अंदर आराम कर रहे थे, मैंने तोते को, अ, तोते को दोपहर पर भोजन दिया, है ना। I gave the parrot its lunch, lunch and then deliberately left the cage door open. भोजन दिया और फिर जानबूझकर पिंजरे का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया। सेकेंड्स लेटर, है ना, कुछ सेकंड के बाद, the birds was winging its way to the freedom of the mango orchard.
ये कह रहे हैं कुछ सेकंड बाद पक्षी आम के बगीचे की स्वतंत्रता के लिए अपना रास्ता बना रहा था, मतलब भाग भागना चाह रहा था उड़ के। At the same time grandfather came to the veranda and marked, I see your aunt aunt's parrot has escaped. कह रहे उसी समय दादाजी बरामदे में आए और बोले मैं देख रहा हूँ तुम्हारी मौसी का तोता भाग गया है। The door was quite loose, I said a shrug I said with a shrug, well done, I don't suppose we will see it again. दरवाज़ा काफ़ी ढीला था, मैंने झोंपते हुए कहा, झेपते हुए कहा, ठीक है, मुझे नहीं लगता कि हम इसे फिर से देखेंगे, मतलब उड़ जाएगा, उड़ गया। Aunt Ruby was upset at first and threatened to buy another bird. कह रहे हैं कि जो चाची रूबी थी पहले से परेशान थी और उन्होंने एक और पक्षी खरीदने की धमकी दी कि वह और खरीदेंगी अब। We put her off by promising to buy her a bowl of goldfish, but goldfish don't talk, she protested. कह रहे हैं उन्होंने सुनहरी मछली का कटोरा खरीदने का वादा करके उसे छोड़ दिया, लेकिन सुनहरी मछली बात नहीं करती, उन्होंने विरोध किया। किसने किया? रूबी आंटी ने किया। Well neither did your bird, said grandfather. ठीक है, न तो तुम्हारी चिड़िया ने, दादा ने कहा। So we will get you grand phone, sorry gramophone, we will get you a gramophone, मतलब हम आपको एक ग्रामोफोन दिलाएंगे। You can listen to Clara Cluck all day. कह रहे हैं कि आप पूरे दिन क्लारा क्लर्क को सुनते रहेंगे उस ग्रामोफोन में। They say the sings like a nightingale. वे कहते हैं कि यह कोकिला की तरह है ना, कोकिला एक बर्ड है उसकी तरह गाती है। आई कोकिला मीन्स कोयल, ठीक है। I thought we would we would never see the parrot again, but it probably missed its green chilies because a few days later I found the bird sitting on the veranda railing looking ex- expectantly at me with its head cocked to one side. ये कह रहे हैं कि पर मैंने सोचा था कि हम तोते को फिर से कभी नहीं देखेंगे, देखेंगे, लेकिन शायद इसकी हरी मिर्च छूट गई क्योंकि कुछ दिनों बाद मैंने पाया कि पक्षी जो है बरामदे की रेलिंग पर बैठा था और मुझे अपने सिर के साथ देख रहा था, एक तरफ उठा। Unselfishly I gave the parrot half of my mango. While the bird was enjoying the mango, Aunt Ruby emerged from her room and with a cry of surprise called out, Look, it's my parrot, come back. He must have missed me. With a loud squawk, the parrot flew away, flew out of her reach and perching on the nearest rose bush, glared at her and shrieked in my aunt's familiar tones. ये कह रहे हैं कि निस्वार्थ भाव से मैंने तोते को अपने आम का आधा हिस्सा दे दिया, मतलब बिना लालच के उसको दे दिया। जब चिड़िया आम का आनंद ले रही थी, मतलब तोता जब आनंद ले रहा था, मामी जो रूबी, चाची रूबी, आंट रूबी अपने कमरे से निकली और आश्चर्य से चिल्लाई, देखो यह मेरा तोता वापस आ गया है, उसने मुझे याद किया होगा। जोर से चीख के साथ कहती हैं। तोता अपना, अपनी पहुंच से बाहर उड़ गया और निकटतम पास में गुलाब की झाड़ी पर उसे बैठ गया। उसे देखा और मेरी चाची की परिचित स्वरों में चिल्लाया, you are not beauty, can't talk, can't sing, can't dance. Aunt Ruby went ruby red and dashed indoors. तुम कोई सुंदरता नहीं हो, मतलब तुम्हारे अंदर कोई सुंदरता नहीं है, बात नहीं कर सकते, गा नहीं सकते, नृत्य नहीं कर सकते। चाची रूबी लाल हो गई और घर के अंदर धराशायी हो गई, घर मतलब घर के अंदर चली गई। The parrot became a frequent visitor to the gardens and veranda, and whenever I it saw Aunt Ruby, it would call out, You are no beauty, you are no beauty, can't talk, can't sing, can't dance. हम्म, तो जब भी, अ, उसको देखता है ना चाची को, तब वो बोलता रहता था, तुम सुंदर नहीं हो, सुंदर नहीं हो, बात नहीं कर सकते, गा नहीं सकते, नाच नहीं सकते। The parrot had learn to talk after all, मतलब तोता जो आखिर में बोलना सीख गया था, जो बार बार ताने मार रही थी आंटी। ठीक है, रस्किन बॉन्ड ने ये लिखी थी स्टोरी। आगे चलते हैं हम। Let us do 27.1। कह रहा है कि from the time immemorial people the world over have kept pets. अनादिकाल से दुनिया भर के लोगों ने पालतू जानवर रखे हैं। In the box below are the names of some pets. कुछ जानवरों के नाम दिए गए हैं। फाइंड the grid, grid में आप उसे खोजें, हॉरिजॉन्टली देखें, वर्टिकली एंड डायगोनली, वो आपको वहाँ पर आपको मैचिंग करना है। डॉग्स के नाम, सॉरी बर्ड्स के नाम आपको, या पेट जो है उनके नाम, पेट के नाम लिखने हैं। तो ये देखो क्वेश्चन आपको यहाँ से मैंने आंसर लिख रखा है आपके लिए, और यहाँ पर भी आंसर लिख रखा है, आप मैच कर लो। देखो डॉग का यहाँ हो गया, फिश हो गया है ना, टर्टल हो गया, पिजन हो गया, कैनरी हो गया, रैबिट हो गया, ठीक है, इस तरह आपका गुनिया पिग हो गया, और उसके बाद हो गया हैमस्टर, ठीक है, और यहाँ पर देखो कैट। इस तरह से सारे बर्ड्स की नेम है यहाँ पर, आप यहाँ से भी मैच कर सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। आगे चलते हैं। Read aloud the names of the pets given in the box above. जो बॉक्स के नाम है उसे जोर जोर से पढ़ो, ठीक है। यहाँ पर लिखा है, इसकी हिंदी भी लिख रखी है मैंने। चलो let us understand the text. You are no beauty, you are no beauty, can't talk and other nasty comments. ये कौन करता था? वो उनकी आंटी कहती थी, मतलब रूबी आंटी कहती थी ये बात। तो कह रहे हैं कि this story set in pre independence, मतलब भारत की आज़ादी से पहले की बात है, 1944-45 की। उस दिन में बहुत सारे लोग जो इंडियन यूरोपियन, वो पेट एज अ मतलब पेट, अ, पैरेट को एज ए पेट रखते थे, पालतू जानवर की तरह, पालतू पक्षी की तरह रखते थे, ताकि वो बोले, और बोले तो फिर इन्हें अच्छा लगता था, है ना। और वो कहाँ रखते थे? वो पिंजड़े में बंद करके रखते थे। लेकिन यहाँ पर आंटी जो उसे सिखा रही थी बार बार, तो सीख तो रहा नहीं था। लास्ट में जब गुस्से में से उन्हें ताने मारना शुरू कर दिया था, मतलब तोते को, तो तोते ने सीख लिया।
ठीक है, फिर कह रही हैं सेक्शन में हमें आइडिया दिया गया कि रूबी आंटी का जो है नेचर कैसा है, है ना, वो कितना स्ट्रांग विल रखती हैं और तुरंत वो क्या हो जाती हैं, एंग्री हो जाती हैं, उनके अंदर कोई पेशेंस नहीं है, ठीक है। और when her pet doesn't respond to her she he she is mean and unpleasant to it. जब वो उनका पालतू जानवर जवाब नहीं देता तो वह मतलबी और अप्रिय हो जाती हैं। तो इसका क्वेश्चन देखते हैं सत्ताईस दशमलव एक में, ट्वेंटी सेवन पॉइंट वन में। पहला क्वेश्चन है you are no beauty can't talk can't sing can't dance. कह रहे हैं कि कौन कह रहा है यहाँ पर, और आंसर क्या है, आंट रूबी कह रही थी जब वो नहीं कहते, ठीक है। चलो तो सेकंड है which word is being repeated and why, कौन सा वर्ड रिपीट हो रहा है, क्यों, कांट यहाँ पर रिपीट हो रहा है, ठीक है। क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि it's being repeated to emphasize what is doing, sorry what is being said, मतलब जो कहा जा रहा है कि इस पर जोर देने के लिए इसे दोहराया जा रहा है। सेकंड है where was the parakeet's cage kept, जो तोते का पिंजरा है कहाँ रखा गया था, तो वो रखा गया था वरामदा में, जो ग्रानी के बेंगलोर में था, नॉर्थ इंडिया में। थर्ड है where did Aunt Ruby get the parakeet from, कहाँ से लेकर आई थी उसे, तो जो बेचने वाला आया था ना, है ना, बर्ड कैचर जो था, पक्षियों पकड़ के बेचते हैं ना गलियों में, वो उससे खरीदा था। फोर्थ क्वेश्चन है why do you think neither granny और grandfather, neither granny nor grandfather were keen to keeping caged birds as pets, tick the correct. कह रहे हैं कि आपको क्या लगता है कि दादा दादी, ना दादा ना दादी पिंजड़े में बंद पक्षियों या पालतू जानवरों के रूप में देखने के लिए उत्सुक नहीं थे, मतलब दोनों इंटरेस्टेड नहीं थे, तो बताइए। तो इसका है caged birds were deprived of their freedom, तो पिंजरे में बंद पक्षियों की आज़ादी से वंचित कर दिया जाता है ना, इसलिए सबका आ, आ, सबकी लाइफ है, सबको खुले में जीना चाहिए, इसलिए the parrot backed away from the Aunt Ruby because, तोता जो रूबी है तो है ना, रूबी आंटी का, वो वापिस आ गया, ऐसा क्यों हुआ था? इसका आंसर है it did not want to be kissed by Aunt Ruby, ठीक है, वह चाची रूबी द्वारा चूमा नहीं जाना चाहती थी, ठीक है। चलो उसके बाद बाकी आप देख लोगे जो गलत है। सिक्स में कह रहे हैं कि why did Aunt Ruby become hostile towards the parakeet, जो पैराकीट बर्ड्स है, तोता है, आंट रूबी दुश्मनी क्यों हो गई थी? तो आंसर है once when Aunt Ruby was near the parakeet's cage it lunged forward and knocked off her spectacles. After that accident Aunt Ruby became hostile toward the bird. जब एक बार चाची रूबी तोते के पिंजरे के पास थी तो वह आगे की ओर मछली और उसका चश्मा गिरा दिया, मतलब आगे की तरफ उछली और उसका चश्मा गिर गया था, क्योंकि वहाँ पर उसने अपना मुंह लगा दिया था। और उस घटना के बाद मामी या चाची रूबी की चिड़िया के प्रति दुश्मनी हो गई थी, मतलब जो वहाँ पर पैरेट था उसके प्रति दुश्मनी हो गई थी। अब यहाँ पर कह रहे हैं let us learn new words 27.1 इसमें कह रहे हैं read the text unit one unit one जो अभी हम पढ़ रहे थे उसमें उसमें कह रहे हैं कि डिसलाइक यूज़ किया गया है। डिस हमारा प्रीफिक्स है, ठीक है, लाइक में लग गया तो डिसलाइक बन गया। फिर कह रहे हैं कि जो प्रीफिक्स होता है लेटर में वो एडेड होता है बिफोर, मतलब किसी भी वर्ड में अगर हम पहले लगा दें तो उसे प्रीफिक्स कहते हैं। फिर कह रहे हैं कि चेंजेड इट्स मीनिंग, इसका मीनिंग जो है वो बदल जाता है, and form a new word, और दूसरा एक नया वर्ड बन जाता है। इसी तरह डिस लगता है जिसका मतलब होता है नॉट। जब भी किसी भी इंग्लिश वर्ड में डिस लग गया तो मतलब समझ लो नहीं, ठीक है। तो लाइक में अगर हम डिस लगा देते हो तो पसंद नहीं है, ठीक है, इस तरह से है। आगे चलते हैं। In column A are given some words prefix, आपको कॉलम ए में प्रीफिक्स वर्ड दिए गए, कह रहे हैं कि ड्रॉ करो लाइंस के, कनेक्ट करो मीनिंग बी में, बी के साथ करो। एग्जाम्पल पहला दिया गया है, जैसे डिसलाइक हो गया, तो डिसलाइक का मतलब क्या होता है आपने अभी देखा ही है, है ना। डिसलाइक का मतलब लाइक के साथ डिस लग गया। इस तरह डिसओबे है, मतलब ओबे का डिसओबे, ओबे मतलब आज्ञा का पालन करना और डिसओबे ना करना, ठीक है। डिसमाउंट, डिस्कवर, डिसजॉइन, डिस्प्रूव। तो यहाँ पर आंसर लिख रखा है, आप मैच कर लें। हम आगे चलते हैं। हिंदी मतलब वर्ड मीनिंग ही तो है, वर्ड मीनिंग देख लो, यहाँ पर मैंने इंग्लिश का हिंदी में लिख रखा है। Let us talk 27.1। अब टॉक है। A pet is defined as a domestic or tamed animal or bird kept for championship or pleasure and treated with care and affection. But is that the reason people keep pets? कहने एक पालतू जानवर को एक घरेलू या पालतू जानवर या पक्षी के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिसे साहचर्य या आनंद के लिए रखा जाता है और देखभाल और स्नेह के साथ व्यवहार किया जाता है, ठीक है। But is that the reason people keep pets? लेकिन क्या यही कारण है कि लोग पालतू जानवर रखते हैं? Aunt Ruby had kept a pet because she wanted to teach it to talk. Teach it to talk. तो आंट रूबी जो थी पालतू जानवर को इसलिए रखा था क्योंकि उनसे बात करना चाहती थी, बात करना सिखाना चाहती थी। कह रहा talk to three people you know who have pets and ask them the following question. जिनके पास पेट्स हैं उनसे मिलो और पूछे तीन क्वेश्चन। क्या है मतलब फॉलोइंग क्वेश्चन मतलब दिए हुए क्वेश्चन में पहला है which pet do you have, आपके पास कौन सा पालतू जानवर है, है ना। How long have you had, मतलब तुम्हारे पास कब से है। फिर उसके बाद कह रहे हैं कि आपने पालतू जानवर क्यों रखा है, why have you kept a pet. Do you think human beings share a special bond with their pets? If yes, please describe a related experience and or your feelings towards your pet. क्या आपको लगता है कि मनुष्य अपने पालतू जानवरों के साथ एक विशेष बंधन साझा करते हैं? यदि हाँ तो कृपया अपने पालतू जानवर के प्रति संबंधित अनुभव या आपकी भावनाओं का वर्णन करें। डू you know देखते हैं, ये तो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, आगे चलते हैं, नहीं करोगे कोई चक्कर नहीं, आगे चलते हैं। Do you know what the difference between parrots, parakeets and love birds? कह रहे हैं तोता और पैराकीट्स और लव बर्ड्स में क्या डिफरेंसेस हैं।
तो कह रहे हैं पैरट्स आर ब्राइटली कलर्ड, है ना, with short hooked bills that curve downwards, grasping feet and raucous voice. कह रहे हैं तोता जो होता है छोटे झुके हुए चोंच वाले चमकीले रंग के पक्षी होते हैं जो नीचे की ओर झुकते हैं, मतलब इनका जो चोंच है वो नीचे की तरफ झुका हुआ होता है, पैरों को पकड़ते हैं और कर्कश आवाज़ करते हैं। There are more than, sorry, some can mimic the human sound, तो ह्यूमन वॉइस को वो मिमिक कर सकते हैं, आवाज़ की नकल कर सकते हैं। There are more than 300 species of parrots, 300 से ज़्यादा जातियाँ पाई जाती हैं पैरट की। अब parakeet is small parrot, parakeet जो है स्मॉल पैरट है with predominantly green plumage and a long tail. There are many species of parakeets as well. कह रहे हैं कि एक तोता मुख्य रूप से हरे रंग की पंख और एक लंबी पूंछ वाला एक छोटा तोता होता है जिसको हम पैराकीट कहते हैं। ठीक है, तो हरे रंग का ही होता है, पंख, एक लंबी पूंछ होती है इसके अंदर और तो छोटा होता है नॉर्मल तोते से, उसे पैराकीट कहते हैं। तो तोते की कई प्रजातियां होती हैं। The one we usually see flying around our homes is the rose ringed parakeet. In Hindi it's called tota. Tota. A lovebird is a very small African and, uh, Madagascan parrot with mainly green plumage and typically a red or black face. It's noted for its affectionate behavior towards its mate, जिसे हम आमतौर पर अपने घरों के पास उड़ते हुए देखते हैं, वह है गुलाब का तोता। हिंदी में इसे तोता कहते हैं, टोटा इंग्लिश में लिखा हुआ है इसलिए टोटा यहाँ आ गया। एक लव बर्ड्स बहुत छोटा अफ्रीकी और मे-, मेडागास्कन होता है जिसमें मुख्य रूप से हरे रंग का पंख होता है, आमतौर पर एक लाल या काला चेहरा होता है। यह अपने साथी के प्रति स्नेही व्यवहार के लिए जाना जाता है, इसलिए लव बर्ड्स नाम रखा गया है। In short parakeets and love birds are type of parrot, है ना। अगर संक्षेप में देखें, तोता मतलब पैराकीट जो है और लव बर्ड तोते के ही प्रकार हैं। अब देख लो यहाँ पर पैराकीट हो गया और लव बर्ड्स हो गए, तोते के ही प्रजाति हैं। आगे चलते हैं हम, देखो ये कलर आप वो गूगल पे सर्च कर लोगे, कलर फुल मिल जाएगा। आगे चलते हैं। Let us do 27.2 PETA. PETA stands for People of the Ethical Treatment of Animals. People Ethical Treatment Animals, ये फुल फॉर्म है। Find out more about this organisation, इसके बारे में और पता कीजिए, इनका क्या काम है, ठीक है, और कितनी कंट्रीज में इनके सपोर्टर्स हैं, इसके बारे में देखिए। पार्ट 2 हमारा it fell upon me then 10 year old से लेकर parrot had learn to talk after all.
तो इसमें वही बात कह रहे हैं कि चिल्ड्रन कैन बी है ना ऑब्जर्वेंट एंड सेंसिटिव, बच्चे जो है चौकस और संवेदनशील होते हैं। After Aunt Ruby becomes hostile towards a pet, her 10 year old nephew Arthur feed the parrot, है ना। आंटी रूबी के अपने पालतू जानवर के प्रति जो शत्रुतापूर्ण व्यवहार था, उसके बाद 10 साल का जो बच्चा था उनका लेखक तोते को खाना खिलाता है, आम खिलाता है ना। A tender relationship develop between the parrot and toy boy. तो एक जो मतलब जो, अ, राइटर है वो और पैरेट, उनके बीच में एक टेंडर मतलब कोमल रिश्ता बन जाता है। He feed the parrot not just things that the parrot likes but also things that himself likes. मतलब ये नहीं कि करता था कि वो उसे पसंद करता था, है ना, वो खुद उसे चाहता था कि उसे मैंगो के स्लाइस खिलाएँ, ठीक है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। The boy empathizes with the parrot, he understand how the parrot feels. कह रहे हैं कि लड़का तोते के साथ सहानुभूति रखता है, वह समझता है कि तोता कैसा महसूस करता होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। When no one is around, जब कोई आसपास नहीं होता, he leaves the cage open door, तो उसने दरवाज़ा खोल दिया। Do you think this was correct thing to do, क्या आपको लगता है कि सही तरीका था? Did he make the right decision, क्या उसने सही तरीका लिया? चलो आगे चलते हैं हम। In this section, uh, you once again see aunt's immature behaviour. इस सेक्शन में आपने फिर आंटी रूबी का जो इमेच्योर तरीका था उसके बारे में पढ़ा। She wants to get another bird that she can teach to talk. वो कह रहे हैं कि वह एक और पक्षी प्राप्त करना चाहती है जिसे वह बात करना सीख सके। After some days the parrot returns. कुछ दिनों के बाद पैरट वापस आ गया। When it sees Aunt Ruby, the parrot says the same unkind word to her, words to her that she used to say to it. Aunt Ruby gets what she deserved. This section of story shows us that one should be cheerful, careful about what one says, even to one's pet. ये कहते हैं कि जब वो आया था तो रूबी को देखता है तो वही भद्दे शब्द बोलता है जो हमने वहाँ पर पढ़े थे, ठीक है। मामी रूबी को वह मिलता है जिसका वो हकदार है, है ना। मतलब क्या है, कहानी के भाग हमें ये दिखाता है कि बत-, व्यक्ति जो है अपने पालतू जानवरों के भी सावधान रहना चाहिए। अब उससे चिढ़ा हुआ था तो जब आंट जाती हैं तो वो भाग जाता है वहाँ दूर पर, है ना। यही तो हमने देखा था। आगे चलते हैं इंटेक्स्ट क्वेश्चन 27.2 में पहला क्वेश्चन है what all did Aunt Ruby nephew the author give the parrot to it. तो जो मामी, अ, रूबी के भतीजा लेखक है तो, तो, तोते को खाने में क्या दिया है? आंसर है the boy give the parakeet green chillies, ripe tomatoes and sometimes slice of mango. हरी मिर्ची, पके टमाटर और कभी-कभी आम के टुकड़े दिए थे। टिक द करेक्ट यहाँ पर है, ठीक है। He fed the parrot because, उसने पैरेट को खिलाया क्यों? क्योंकि Aunt Ruby had become hostile towards her pet and someone had to feed it. Aunty Ruby अपने पालतू जानवर से दुश्मनी कर ली थी, ठीक है, और किसी को तो उन्हें खाना खिलाना था, मतलब उसे तोते को खिलाना था, इसलिए इसको फेड किया। तो सही बात है ये। Aunt Ruby had gone out round, अच्छा वो शहर चली गई थी, and had ask him to look after the parrot. तो मामी जो रूबी थी शहर से बाहर गई थी और तोते को देखभाल के लिए कहा था, नहीं बाहर तो गई नहीं थी, वहीं थी। Uh, it gave him opportunity to eat mango on the pretext that he was feeding the bird. उसने अपने उसे इस बहाने आम खाने का मौका दिया कि वह पक्षी को खिला रहा है। तो हाँ ये भी सही है, ए और सी सही है इसका आंसर। थर्ड क्वेश्चन है how did the parrot escape from the cage. तोता पिंजरे से कैसे भाग निकला था? इसका आंसर है एक, एक दोपहर when someone sorry everyone was resting, Aunt Ruby nephew purposely left the cage door open, sun parakeet flew away. Soon the parakeet parakeet flew away. मतलब सभी आराम कर रहे थे, चाची रूबी के भतीजे ने जानबूझकर पिंजरे का दरवाजा खोल दिया और जल्दी तोता उड़ गया। फोर्थ क्वेश्चन है Aunt Ruby didn't want the gold fish because, चाची रूबी को सुनहरी मछली नहीं चाहिए थी क्योंकि ही कुडंट टॉक, वह बात नहीं कर सकता था इसलिए। फिफ्थ है the author thinks that the parrot came back because it missed the green chillies. Why do you think the parrot come back came back. लेखक सोचता है कि तोता वापस आ गया क्योंकि उसे हरी मिर्ची नहीं थी, मतलब उसको हरी मिर्ची नहीं मिली थी इसलिए वापस आ गया। आपको क्या लगता है तोता वापस क्यों आया? तो आंसर है the parrot was a free bird now after it flew away from the cage it might have come to eat green chillies. कह रहे हैं पिंजरे से उड़ने के बाद तोता अब आज़ाद पंछी था, हरी मिर्ची खाने आ गया होगा। सिक्स क्वेश्चन है why did Aunt Ruby run inside when she heard the parrot talking. तोते की बात सुनकर मम्मी, आ, मामी रूबी या चाची रूबी अंदर क्यों भागी? तो इसका आंसर है as soon as the parrot saw Aunt Ruby it screeched you are no beauty, can't talk, can't sing, can't dance. जैसे ही तोते ने मामी रूबी को देखा वह चिल्लाया तुम सुंदर नहीं हो, बात नहीं कर सकते, गा नहीं सकते, नृत्य नहीं मतलब डांस नहीं कर सकते। Aunt Ruby was embarrassed and turn red when she heard these words, therefore she run inside. Aunty Ruby शर्मिंदा हुई और ये शब्द सुनकर लाल हो गई, इसलिए वह अंदर भागी थी। Let us learn new words 27.2। इसमें पार्ट 2 में कह रहे हैं कि you came across the phrase winging its way. आपने वहां पर पढ़ा होगा विंगिंग इट्स वे, इसका मतलब है टू मूव क्विकली, मतलब तुरंत चले जाओ।
ठीक है, फिर कह रहे हैं given below are some more wing phrase है यहाँ पर एंड their meaning. चलो आगे देखते हैं। वैसे ही आपको सिर्फ यही मतलब सीखना था कि विंगिंग इट्स वे का मतलब है टू मूव क्विकली। पहला कह रहा है take wing. Take wing means to take flight, fly away, depart quickly. ठीक है, मतलब उड़ान भरने के लिए उड़ जाओ, जल्दी से निकल जाओ। सेकेंड है under one's wing, under one's protection, in one's care. इसकी हिंदी देख लेना आप। थर्ड है spread one's wing, extend one's activities and interest, start new activities और interest, being to be independent. ये इसके सारे मतलब हैं। आगे चलते हैं। Fill in the blanks with the correct phrase from those given below. Change the tense of the verb as required. कह रहे हैं ऊपर दिए गए वाक्यांशों में से सही मुहावरे के रिक्त स्थान को पूर्ति कीजिए। क्रिया के काल को अवस्था अनुसार बदलें, मतलब टेंस को बदलें। टेंस का जो भी वर्ब है, जैसे वर्ब के कितने फॉर्म होते हैं, वर्ब का first form, second form, verb का थर्ड फॉर्म और वर्ब में I N G, तो इसके अकॉर्डिंग हमें चेंज करना है। तो यहाँ पर पहला है ever since Anita's parents died in a car crash. जब अनिता के माता-पिता की एक कार दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है तो her uncle and aunt took her, उसके चाचा और चाची उसे ले गए। तो क्या है, अंडर देयर विंग, मतलब उनके पंख के नीचे। तो इसका आंसर ये हो गया। Vimal owned small but successful restaurant in Delhi. Vimal का एक छोटा सा, मतलब छोटा सा क्या, रेस्ट-, सफल रेस्टोरेंट था दिल्ली में। He decided to and open two more, उसने डिसाइड किया और दो और खोले, one in Mumbai and one another in Chennai. तो यहाँ पर क्या फ्रेज यूज करोगे, स्प्रेड his wings, मतलब उसने अपने पंख फैलाए, मतलब अपना उसने काम बढ़ा लिया। Third, Raja spotted an unusual insect in this garden, but when he want, went closer, Raja ने अपने बगीचे में एक असामान्य कीट देखा, लेकिन जब वह करीब गया तो वह गया क्या, टुक विंग, मतलब पंख ले लिया, भाग गया ये, है ना। चलो आगे देखते हैं हम। एक्सरसाइज 2 है, कह रहे हैं look up at dictionary and find out the meaning of following phrases. इसकी आपको मीनिंग निकालनी है। पहला है, अ, waiting in a wings, be close by in the background, available at short notice to do something और टेकन अ पोजीशन। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन था और ये आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। सेकंड है विंग it का मतलब होता है स्पीक और एक्ट विदाउट प्रिपरेशन, इसको हम इम्प्रोवाइज भी कहते हैं, मतलब बिना तैयारी के बोलना है, कार्य करना, सुधार करना भी होता है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन है, उसके बाद ये डैश क्या है, उस डैश के बाद आंसर है। उसके बाद आपका नेक्स्ट टॉपिक है 27.3 let us do. इसमें, अ, बर्ड साउंड लिया हुआ है, तो कौन सा बर्ड कौन सा साउंड देता है वो हमें पढ़ना है, ठीक है। देखते हैं हम।
तो कॉलम ए में बर्ड्स का फिगर है, कॉलम टू में बर्ड्स के नेम है और थ्री में उनके साउंड है। तो फर्स्ट फिगर जो है वो आपका है स्पैरो का, ठीक है। तो फर्स्ट आपका स्पैरो का फिगर है और स्पैरो जो साउंड क्रिएट करती हैं वो करती हैं चिर्प, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका चिर्प का। एंड then second figure जो है आपका वो है आपका पैरेट का, ठीक है। तो ये आ जाएगा पैरेट पर, ये पैरेट का। और पैरेट जो साउंड क्रिएट करते हैं वो करते हैं क्वैक या चैटर का, तो ये आ जाएगा आपका क्वैक या चैटर पे। उसके बाद आपका जो थर्ड फिगर है, तो थर्ड फिगर आपको देखकर ही लग रहा होगा किसका है, क्रो का। तो ये आ जाएगा क्रो पर। और क्रो का जो साउंड होता है वो कौन सा होता है, वो काव काव करते हैं, तो ये काव हो जाएगा, ठीक है। एंड then next figure आपका किसका है, देखकर ही लग रहा होगा आपको, आउल का है। तो आउल का जो साउंड होता है वो क्या होता है, तो आउल क्या करते हैं, आउल करते हैं हूट, ठीक है। आउल का जो साउंड होता है वो होता है हूट का। उसके बाद then जो नेक्स्ट फिफ्थ फिगर है आपका वो है आपका डक का, तो ये फिफ्थ हो जाएगा डक का। डक साउंड कौन सा निकालते हैं, क्वाक क्वाक करते हैं, तो ये हो जाएगा क्वाक का। सिक्स फिगर आपका जो है बिल्कुल आसान है, ये पीजन है, तो आपका ये हो जाएगा पीजन। पीजन क्या करते हैं, कू करते हैं, तो ये हो जाएगा कू, ठीक है। सेवेंथ आपका जो लास्ट फिगर है वो किसका है, बेशक आपको पता होगा, रूस्टर का है, है ना, कुकड़ों को बोलते हैं, ठीक है। तो रोस्टर क्या करता है, क्रो करता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका क्रो का, ठीक है। बाकी एक बार मैच कर लेना, आपके बुक में भी आंसर होगा इसका। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका है ग्रामर, इसमें मोडाल्स पढ़ते हैं। मोडाल्स क्या होता है, वर्ब होता है, ठीक है। जैसे हेल्पिंग वर्ब पढ़ते हो आप, is am are, was were, do does did, has been, have been, had been, will have, तो ये सारे होते हैं हमारे हेल्पिंग वर्ब। तो हेल्पिंग वर्ब की जगह हम मोडाल्स पढ़ते हैं, जैसे can, could, may, might, है ना। तो ये सारे हमारे मोडाल्स होते हैं। तो मोडाल्स किस लिए यूज़ किए जाते हैं देखते हैं। Indicate the possibility of necessity, possibility या नेसेसिटी के लिए यूज़ किए जाते हैं, रिक्वेस्ट के लिए, ऑफर के लिए या सजेशंस के लिए यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। पोलाइटली कोई वर्ड बोलना है परमिशन के लिए तो उसके लिए भी यूज़ करते हैं। एबिलिटी या सर्टेनिटी यूज़ करने के लिए करते हैं। मोरल ऑब्लिगेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं, या ड्यूटी, ड्यूटी के लिए भी यूज़ करते हैं। विलिंगनेस करने की इच्छा जो है उसके लिए भी यूज़ करते हैं। प्रॉमिस या इंटेंशन, इंटेंशन का मतलब नीयत या इरादा। कॉमन मोडाल्स जो हैं यहाँ पर लिखे हुए हैं, can, ought to, है ना। कुड को हम आउट टू यूज़ कर बोलते हैं वैसे आजकल की। Shall, may, should, might, will, must, would, ये सारे हमारे मोडाल्स हैं। Need and dare can sometimes be use as modal verbs. Need और डेयर को भी हम यूज़ करते हैं कई बारी। अच्छा, यहाँ पर तो आपको थोड़ा सा कम दिया हुआ है मोडाल्स। अगर मोडाल्स अच्छे से पढ़ना है तो हमारी ग्रामर वाली जो प्लेलिस्ट है, ठीक है, वहाँ जाकर आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। एग्जाम्पल्स यहाँ पर मे आई बोरो, यहाँ पर देखो क्या परमिशन मांग रहे हैं, है ना, तो हिंदी लिख रखी है मैंने आपके लिए। I could, ठीक है, यहाँ पर एक्सप्रेस कर रहे हैं कि I could ride a horse when I I was five years old. मैं जब पाँच साल का था तब मैंने घोड़े की सवारी कर सकता था, है ना, क्षमता बता रहे हैं यहाँ पर, है ना। तो इस तरह से यहाँ पर पोलाइटली वर्ड यूज़ किया गया, एबिलिटी, पॉसिबिलिटी, नेसेसिटी, ऑब्लिगेशन सारे यूज़ किए गए हैं, ठीक है। तो क्या क्या may, could, may, must, ought to, ठीक है, shall, will, dare, should, can, Hindi English लिखा हुआ, आप एक बार वीडियो को पॉज करके पढ़ लें आप, है ना। तो ये सारे मोडाल्स हैं। बाकी प्लेलिस्ट में जाकर ग्रामर के पोर्शन में आप मोडाल्स पढ़ सकते हैं। अब रिमेंबर में क्या है देख लेते हैं। मोडाल्स जो होता है उसमें एस नहीं लगता, ठीक है, और मोडाल्स में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं और वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। अगर नॉर्मल आपका मोडाल्स है तो वहाँ पर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। अगर उसमें हैव जुड़ गया, मोडाल्स में अगर हैव जुड़ गया तो उसमें मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे, ठीक है। बाकी मोडाल्स में कुछ भी, कोई भी मेन वर्ब यूज़ नहीं होता, मतलब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ होता है और वर्ब का थर्ड फॉर्म, बाकी कुछ भी यूज़ नहीं होता, ठीक है। जैसे मैं कह दूं कि ही can going, तो ये गलत है, ही can go हो सकता है, ठीक है। Modals are not use alone, अकेले यूज़ नहीं कर सकते, ये हमेशा मेन वर्ब के साथ आता है, ठीक है। फिर क्या कह रहे हैं, मोडाल्स जो है हमारा can not be use in past tense, past और फ्यूचर टेंस में यूज़ नहीं होता, प्रेजेंट में यूज़ होता है। आईएनजी नहीं लगता इसमें, ईडी नहीं लगता। देखो मैंने बता ही दिया कि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ होगा और आईएनजी बस। जैसे गो है तो गो ही यूज़ होगा और गो का थर्ड फॉर्म क्या होता है, गॉन, बस यही यूज़ होता, और कुछ यूज़ नहीं होगा, है ना। अच्छा, कह रहे कि जब हम मोडाल्स में not use कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं, तो हेल्पिंग वर्ब के बाद मोडाल्स के जस्ट बाद हम नॉट लगा देते हैं बस, और कुछ नहीं यूज़ करते हैं। जैसे गो के बाद क्या जाएगा, गो not, sorry गो के नहीं, मान लो can use कर रहे हो आप, मैं जा सकता हूँ, है ना, तो I can go. तो अगर मैं कहूँ मैं नहीं जा सकता हूँ तो क्या हो जाएगा, I can not go, normally use कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कह रहे हैं कि should not, shouldn't, will not, wouldn't, can not, can't, normally ऐसे हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी यहाँ पर ना पढ़ें, चलो आगे चलते हैं। एक्सरसाइज यहाँ पर है, कह रहे करेक्ट वर्ड्स आपको ब्रैकेट में बनाना है। I make, तो आई के साथ क्या यूज होता है, शैल यूज होता है, ठीक है। ये रूल है ग्रामर का कि आई और वी के साथ शैल यूज होता है। आई और वी के साथ क्या यूज होगा, शैल, ठीक है, चलो मदर इज स्लीपिंग, मदर सो रही हैं, आई डिस्टर्ब हर, तो मैं उसे क्या मस्ट नॉट, अवश्य ही डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, मुझे उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, अवश्य, मस्ट मतलब अवश्य चाहिए। यू लाइक सम टी, तो यहाँ पर आप पूछ रहे हो तो वुड यूज होगा, परमिशन या आप किसी को सजेस्ट करते हो तो यहाँ पर वुड यूज होगा। I would like to inform you, मैं आपको कहना चाहूँगा, है ना, इस तरह से। या आप ये पसंद करना चाहोगे तो यहाँ पर क्या है, would you like some tea, क्या आप कुछ मतलब या चाय पसंद करोगे, इस तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है। एक्सरसाइज टू में कह रहे हैं select the correct modal from the box and fill in the blanks. आपको सही से मोडाल चूज करना है और उसको लिखना है। तो यहाँ पर देखो मोडाल्स मैंने इसके आंसर्स लिख रखे हैं, आप यहाँ पर यूज़ कर लो। ठीक है, आगे चलते हैं। एक्सरसाइज वन कह रहे हैं फिलअप्स यूज़ करो आप प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब मैं आपको प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का रूल बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ हेल्पिंग वर्ब। ठीक है, तो मैं आपको बताता हूँ, अ, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का हेल्पिंग वर्ब। तो helping verb present perfect tense में यूज होता है हैज़ बीन, ठीक है, और हैव बीन यूज होता है। और मेन वर्ब में क्या यूज होता है, I N G. ठीक है, मेन वर्ब में I N G use हो जाएगा और हेल्पिंग वर्ब यूज होता है हैज़ बीन हैव बीन। अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है तो हैज़ बीन यूज होगा, प्लूरल है तो हैव बीन यूज होगा। तो आरती सिंगुलर है तो क्या हो जाएगा, हैज़ बीन, और मेन वर्ब क्या है, स्लीप है तो स्लीपिंग हो जाएगा। ही सिंगुलर है, ठीक है, तो हैज़ बीन हो जाएगा, लिव है तो लिविंग हो जाएगा। मिसेस मेहरा ये भी नाम है तो हैज़ बीन हो जाएगा। आई हम एज ए प्लूरल यूज़ करते हैं तो हैव बीन हो जाएगा। और स्पीक का क्या हो जाएगा, स्पीकिंग हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से विक्रम नाम है तो क्या हो जाएगा, हैज़ बीन हो जाएगा। रीड का रीडिंग हो जाएगा। चलो अब अब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का अगर हम हेल्पिंग वर्ब देखें तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का जो हेल्पिंग वर्ब होता है वो होता है हैड बीन, हैड बीन, और मेन वर्ब में I N G लगता है बस। अब कहोगे सर हेल्पिंग वर्ब तो आपने बता दिया हैड बीन हैव बीन, तो सिंगुलर के साथ और प्लूरल के साथ क्या लगेगा, ये दोनों के साथ लगेगा? तो हाँ बिल्कुल सही हो आप, सिंगुलर और प्लूरल दोनों के साथ हैड बीन यूज होता है, आपको सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। अच्छा नॉट लगाना हो तो हम कहाँ यूज़ करेंगे, तो had not been, has not been, have not been, ऐसे यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन है, they had been working since seven A M. अब यहाँ पर टाइम भी आ गया, तो मैंने आपको बताया नहीं था, अभी बता देता हूँ। जब भी परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो, चाहे प्रेजेंट का हो, चाहे पास्ट का हो या फ्यूचर का हो, तो उसमें रहा ही आता है और साथ में टाइम भी आता है, तब हम पहचानते हैं हिंदी में कि वो हमारा परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है। रहा और टाइम आता है। अब टाइम आता है तो टाइम दो तरीके से आ सकता है और टाइम के लिए हम दो रूल यूज़ करते हैं। कौन कौन सा रूल यूज़ करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। पहला पहला रूल क्या होता है, से के लिए हम फॉर यूज़ करते हैं और एक होता है सिंस, से के लिए हम सिंस यूज़ कर सकते हैं। दोनों के से के लिए हम फॉर और सिंस यूज़ करते हैं। अब घड़ी कैलेंडर में जो आए वहाँ पर हम कहेंगे सिंस, घड़ी और कैलेंडर में जो आए उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे सिंस, ठीक है। अच्छा, जो ना आए वहाँ पर हम करेंगे फॉर। जैसे यहाँ पर सात बजे सुबह की बात कर रहे हैं ना, तो सिंस आ गया, ठीक है। Amit had not been flighting fighting sorry Amit नहीं लड़ रहा था। दो बजे से आ जाएगा तो दो बजे में सिंस, दो घंटे से तो फॉर टू आवर्स आ जाएगा। एक्सरसाइज टू में कह रहे हैं कि फिलअप बना बताना आपको पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का। यहाँ पर टीच में टीचिंग, वॉच में वॉचिंग, ईट में ईटिंग, वेट में वेटिंग हो जाएगा। और हर जगह क्या यूज़ करेगा, करेंगे हम had been, had been, had been, had been, बस और तो कुछ है ही नहीं, चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, कुछ भी ठोक दो हैड बीन। एक्सरसाइज थ्री कह रहे हैं read at the following sentences after changing the tense या डायरेक्ट। कह रहे हैं कि जो यहाँ पर वर्ड दिए हैं उसे रीराइट करो, चेंज करके टेंस को। कह रहे हैं we waited for Rajesh for two hours, present perfect continuous में करना है तो क्या हो जाएगा, वी हैव बीन, है ना, प्लूरल है ना भी, तो हैव बीन हो जाएगा। Waiting for Rajesh for two hours. अब देखो दो घंटे घड़ी कैलेंडर में नहीं आते, अब घड़ी में तो दो घंटे आते ही नहीं ना, दो घंटे तो कौन सा दो घंटे, दो घंटे तो कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पर फॉर यूज हो जाएगा। फिर सेकंड है Anjali is washing the dishes, past में करना है तो Anjali had been washing his dishes या द डिशेज. चलो इसी तरह शशि का दिया है, फिर उसके बाद फोर्थ दिया है, फिफ्थ दिया है, ये आप खुद से कर लो वीडियो को पॉज करके, आसान है। फिर उसके बाद सी है हमारा request, order and instruction request. Request करने के लिए कह रहे हैं कि when you make a request, जब आप एक रिक्वेस्ट करते हो, आप किसी से पूछते हो कुछ भी या आप कुछ करने के लिए उनसे कहते हैं, तो क्या होता है देखते हैं। एग्जाम्पल है can I have my camera back, क्या मैं अपना कैमरा वापस, यहाँ परमिशन है तो परमिशन के लिए हम कैन यूज़ कर सकते हैं। अच्छा नॉट वाला होगा तो कांट हो जाएगा, विल का will not हो जाएगा, है ना। Will you come with me to the market, मतलब क्या तुम मेरे साथ बाजार आओगे, तो यहाँ पर भी वैसी बात आ रही है, ठीक है। तो एग्जाम्पल ये तो समझ आ गया होगा आपको। कह रहे हैं कि to make your request for effective use can't और couldn't instead of can could, ठीक है। ये ज़्यादा इफेक्टिव करने के लिए आप क्या यूज़ करो, कांट और कुडंट, कैन कुड की जगह। चलो एग्जाम्पल में कह रहे हैं can't we have some more ketchup, क्या हमारे पास कुछ और कैचअप नहीं है। तो इससे क्या होता है, हमारी बात में ज़्यादा निखर के हमारी बात आती है और थोड़ा सा पोलाइटली भी माना जाता है ये।
कि मेरे पास है, मतलब क्या आपके पास ये है, अगर हम ऐसे पूछें तो मतलब हम मांग रहे हैं उनसे। अगर हम ऐसे पूछें क्या हमारे पास कुछ और केचप नहीं है, तो देखो कितना प्यारा सा लग रहा है, है ना। तो ये ज़्यादा पोलाइटली है। चलो आदर्श, सॉरी आदेश देखते हैं, ऑर्डर्स कह रहा है when you give an order, जब आप एक आदेश देते हो, ऑर्डर देते हो, you tell someone to do something, आप किसी को कुछ कहने के लिए कहते हो, है ना। तो you give orders if you have authority over that person और नो that person well. अगर आप उस अच्छे को जानते हो, मतलब उस आदमी को जानते हो, तो आप उसे कहोगे, है ना। तो कह रहे हैं बी क्वाइट, चुप रहो, है ना, प्लीज don't shout, ठीक है। इस तरह से ये वर्ड्स होते हैं। उसके बाद इंस्ट्रक्शन हमारा है। इंस्ट्रक्शन में क्या है, निर्देश देना। तो कह रहे हैं कि जब आप निर्देश देते हैं, पहला है you tell someone how to do something, आप किसी को कुछ करने का तरीका, करने का तरीका बताते हैं। You tell someone what to do in a particular situation, आप किसी को बताते हैं कि किसी विशेष स्थिति में क्या करना है। एग्जाम्पल यहाँ पर देखते हैं हम, come straight down M G road, turn left from the petrol pump and then take the second turn right. सीधे नीचे आओ एम जी रोड सड़क पर, है ना, पेट्रोल पंप से बाएँ मुड़े और फिर दूसरे मोड़ दाएँ ले। सेकंड में कह रहे हैं take a cucumber, peel it, खीरा लो और उसे छीलो, cut it length wise into four long pieces, है ना, इसे लंबाई के हिसाब से चार टुकड़े में काट लो और अरेंज करो एक प्लेट पर। तो यहाँ पर changing an order into a request, एक आदेश को अनुरोध में बदलना, ठीक है। तो earlier in the lesson you study the modals, आपने पहले भी मोडाल्स पढ़ा है, तो ये सारे मोडाल्स लिखे हुए हैं, इसके बारे में बता रहे हैं। तो आप हमारे चैनल पे जाकर मोडाल्स का पूरा का पूरा जो रूल है वही पढ़ लो, बड़ी बड़ी आसानी समझ आ जाएगा आपको। चलो आगे चलते हैं, एग्जाम्पल्स यहाँ पर। Wait her, wait her until the doctor arrives, doctor के आने तक यहाँ रुको। Could you wait here until the doctors arrives, wait here until the doctor arrive, doctor के आने तक यहाँ रुकें। Could you wait here until the doctors arrive, तो ये दो सेंटेंसेस यहाँ पर दिया हुआ। इसी तरह be quiet, will you be quiet, तो यहाँ पर देखो कितने अच्छे से हमने बातें कह दी ताकि सामने वाले बंदे को बुरा भी ना लगे और वो बात समझे कि यार ये ऐसा कहना चाह रहे हैं, तो चुप हो जाओ, ठीक है। आगे एक्सरसाइज दिया, change the following orders into polite request. तो ये पोलाइट रिक्वेस्ट है ना हमारा दूसरा, ऊपर मैंने बताया था अभी। तो इसी तरह यहाँ पर कह रहे हैं कि पोलाइट में चेंज करो ऑर्डर को। तो buy me a wrist watch, मेरे लिए कलाई, कलाई घड़ी खरीदें। और यहाँ पर यूज़ क्या करना है, कुड का। तो आंसर है could you buy me a wrist watch please, क्या आप कृपया मुझे एक कलाई घड़ी खरीद सकते हैं, ठीक है। इसी तरह सेकंड कैन का है, थर्ड will का, फोर्थ है हमारा कैन का। वीडियो को पॉज करके एक बार देख लें, इंग्लिश हिंदी दोनों है।
उसके बाद क्लीन द टेबल फिफ्थ है। अब एक्सरसाइज टू में कह रहे हैं around the mother's went to the market, sorry Arun's mother went to the market before leaving. She gave him instruction to prepare a glass of lemonade, नींबू पानी या शिकंजी कहते हैं उसको। अरुण की माँ माँ बाजार गई थी, जाने से पहले उसने एक गिलास नींबू पानी तैयार करने का निर्देश दिया था। तो कह रहे हैं कि select appropriate words from the box and fill in the blanks, remove, serve, add, mix, stir, take, cut, squeeze, put. तो ये यहाँ पर आपको फिल करना है। तो यहाँ पर आंसर लिखा है वही है कि गिलास लो, इसमें ये डालो, वो डालो, मिक्स करो, घुमाओ। स्टिर का मतलब होता है घुमाना, फेंटना, ठीक है। ऐड आप जानते हो, सर्व का मतलब देना, डालना, स्क्वीज का मतलब होता है निचोड़ना, कट का मतलब काटना, पुट का मतलब रखना, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये मैच कर लो, आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है। मैं इसको थोड़ा नीचे कर देता हूँ, ठीक है। आप ये लिख लो, कर लो खुद से। उसके बाद एक्सरसाइज थर्ड देखते हैं हम। इसमें कह रहा है make a request using the words in the brackets. Request देना है, ब्रैकेट में दिया हुआ है। पहला है Manisha has left the window open, Manisha ने खिड़की खुली छोड़ दी। तो यहाँ पर यू लगाना, शट लगाना है। तो अब क्वेश्चन हमें बनाना है यहाँ पर, will you shut it please, ठीक है। तो यहाँ पर हमने उनसे बोल दिया कि ये काम कर दोगे please. Mummy I want to bake a big cake, mummy मुझे केक बनाना है, मदद करें, है ना। वी मतलब मदद नहीं करें, यू का मतलब तुम, हेल्प। तो आपको यहाँ पर यू और हेल्प लगा के उन्हें परमिशन मांगनी है। तो will you help me please, इस तरह से थर्ड दिया है, फोर्थ दिया है, फिफ्थ और हाँ फिफ्थ दिया है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ दिया है। आप वीडियो को पॉज करके बना लें, हिंदी लिख रखी है मैंने। आगे चलते हैं। Let us do 27.4। कह रहे हैं इस स्टोरी में Parrot Who Wouldn't Talk, इस कहानी में तोता जो बात नहीं करता। Aunt Ruby's nephew took the decision to set the parrot free, जो चाची का बेटा था उसने डिसीजन लिया कि पैरेट को हम फ्री कर देंगे। He didn't ask his grandparents to think about what his aunt, है ना, वुड से और do not feel, how did he make his decision. तो उसने अपनी दादा दादी से नहीं पूछा या नहीं सोचा कि उसकी चाची क्या कहेगी, क्या करेगी, क्या महसूस करेगी। उसने अपना निर्णय कैसे लिया। In the life से in life we are always required to make decision. जीवन में, लाइफ में हमें हमेशा निर्णय लेने की आवश्यकता होती है। You too will have to make decision to the to solve all kinds of problem. सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए आपको भी निर्णय लेने होंगे। The problems could be simple and small such as what dress to wear, और they could be important like what career to choose, which job to accept. कह रहे हैं कि समस्याएँ सरल और छोटी हो सकती हैं, जैसे कि कौन सी पोशाक पहननी है, है ना, या वे महत्वपूर्ण हो सकते हैं जैसे कि कौन सा करियर चुनना है, कि कौन सी नौकरी स्वीकार करनी है, मतलब कौन सा जॉब करना चाहते हैं हम। Like the young boy in the story, you may have to make decision knowing full well that some people who are important to you, family members, Friends etc will not like that decision. How will you make decision? ये कह रहे हैं कि कहानी में युवा लड़के की तरह आपको ये अच्छी तरह से जानते हुए फिर निर्णय लेने पड़ सकते हैं। मतलब आप जान रहे हो फिर भी आप डिसीजन ले लेते हो। कुछ लोग इसके लिए आपके महत्वपूर्ण हैं, जैसे परिवार के सदस्य हो गए, दोस्त हो गए, उस निर्णय को पसंद नहीं करेंगे ये लोग, ठीक है। तो आप कैसे निर्णय लेंगे ये पूछ रहे हैं आपसे, ठीक है। फिर उसके बाद कह रहे हैं imagine that you are travelling in a crowded bus with a friend. Suppose करो आप दोस्त के साथ बस में ट्रैवल कर रहे हो। As a passenger gets up from his seats, his wallet falls down. Before you can call out to them to the man, your friend puts the wallet in his her bag. What would you do in such situation? Write down your decision. ये कह रहे हैं कल्पना कीजिए कि आप किसी मित्र के साथ भीड़ भाड़ वाली बस में यात्रा कर रहे हैं। यात्री जैसे ही अपनी सीट से उठता है उसका बटुआ नीचे गिर जाता है, जिससे पहले, इससे पहले कि आप उस आदमी को बुला सकें, बता सकें कि आपका ले लो, आपका दोस्त जो है वहाँ पर बटुए को उसे अपने, अपने ही बैग में रख लेता है। ऐसी स्थिति में आप कहना करना चाहिए, आपका निर्णय क्या है वो बताओ, ठीक है। तो फिर उसके बाद कह रहे हैं कि explain how you made this decision eighty to hundred words. Given below some tips that you will help that will help you to make your decision. कह रहे हैं कि 80 से 100 वर्ड में लिखना है और कुछ नीचे पॉइंट्स दिए हैं जिसकी हेल्प से आप बता सकते हो। पहले think carefully about the problem और सिचुएशन। सबसे पहले आप प्रॉब्लम या सिचुएशन को ध्यान से समझो। फिर उसके बाद कह रहे हैं make a list of all the different things you could do, such as tell your friends to give the wallet back, tell the man that your friend has taken his wallet and other options, write them down. कह रहे हैं उन सभी अलग-अलग चीज़ों की एक सूची बनाओ जो आप कर सकते हैं, जैसे कि अपने दोस्त को बटुआ वापस लेने के लिए कहें, उस आदमी को बताएँ कि उसके दोस्त ने अपना बटुआ ले लिया है, मतलब आपके दोस्त ने अपना आपका बटुआ ले लिया है, और अन्य विकल्प है तो वो भी लिख लीजिए। Think of the good and bad effects of each one. प्रत्येक के मतलब आपके और मेरे अच्छे बुरे प्रभावों के बारे में सोचें। For example, your friend might be angry with you और man might shout at your friend and call the police. उदाहरण के लिए आपका मित्र जो है आपसे नाराज हो सकता है, या वह व्यक्ति जिसका बटुआ था आपके मित्र पर चिल्ला सकता है, पुलिस को बुला सकता है। Reduce the number of options, keeping only the best ones. उसके बाद आप फिल्टर लगा लो, जो आपको अच्छा लगता है ना वो चूज करो। Think carefully about the best option, जो आपने बेस्ट ऑप्शन चूज किया है उसको फिर से सोचो, है ना। Keeping in mind what your goals are, what is important to you. कहने के ध्यान से देखते हुए सर्वोत्तम विकल्पों के बारे में ध्यान से सोचिए। उसके बाद कह रहे हैं मेक the decision, decision low. Choose one option according to what is correct thing to do. जो सही करना है, जो करना है सही है ना, उसके अनुसार एक विकल्प चुनो। Do what you have decided to, वही करें जो आपने करने का फैसला किया है। Be prepare to face the consequences, जो भी रिजल्ट आने वाला है वो भुगतने के लिए तैयार रहें।
ठीक है, उसके बाद आ गया 27.4 let us write. Let us write में है ए डिस्क्राइबिंग पीपल, लोगों का वर्णन करें। Suppose you were travelling in a bus, है ना, and face to face with man, suddenly that man snatches the purse of a co passenger and jumps off the bus. The police ask you for description, how would you describe him. कह रहे मान लीजिए कि एक बस में यात्रा कर रहे हैं और एक आदमी ने आपके सामने, मतलब आपके, मतलब आपके सामने आदमी खड़े हैं, अचानक वह आदमी जो आपके साथ मतलब बगल में बैठा यात्री था, यात्री था, उसका पर्स छीन लेता है और बस से कूद के भाग जाता है। पुलिस आपसे इसका विवरण मांगती है, तो आप कैसे बताएँगे? तो इसमें लिखा है the first thing you talk about is physical appearance. सबसे पहले उस दिखने में कैसा था उसको बताएँगे, उसके बारे में बताएँगे। You should describe the height, उसमें आप बता दोगे हाइट क्या है, उसकी बनावट कैसी है, कलर ऑफ हेयर, बालों का कलर कैसा है, किस तरह का हेयर है, सीधे है, लंबे, घुंघराले हैं, जो भी। लेंथ ऑफ हेयर, हेयर की लंबाई कितनी है, आइज़ कैसे हैं, फेस कैसा है, कलर कॉम्प्लेक्शन कैसा है, फेशियल फीचर कैसा है, क्लॉथ्स कैसे पहने, एज क्या है, या और भी कोई स्पेशल फीचर जैसे कट लगा है, है ना, या बाल आगे खाली थे, या हेयर स्टाइल किस तरह से बना रखा था उसने ना, वैसे टाइप ऑफ हेयर में भी हो जाएगा वो। तो आप यहाँ इस तरह से बता सकते हो। If you are asked to describe someone you know, you can also describe his her behaviour. अच्छा, जब आप उसे बता रहे होगे किसी को तो उसके बिहेवियर को भी बताओगे आप, पर्सनैलिटी ट्रेट्स के बारे में बताओगे कि वह कैसा लगता था। Detailed description can include the person profession. अब इस तरह से अगर बताओगे तो क्या होगा, उसका प्रोफेशन भी पता चल सकता है कि किस प्रोफेशन का था वो। अब एक्सरसाइज में कह रहे हैं कि go to a market near your house, आपके घर के पास में मार्केट है, वहाँ जाइए। Look carefully at the vendor selling vegetables, जो भी सब्जी वाला बेच रहा है उसको देखिए। Write a short description of any one of team, अब वहाँ पर देखिए, ठीक है, किसी एक को, मान लो सब्जी वाला है उसको देखो, 60 से 80 वर्ड्स के बारे में लिखिए। फिर कह रहे remember the more observant you are better your description will be. कह रहे हैं कि याद रखिए आप जितने अधिक चौकस रहेंगे उतना अच्छा आप लिख पाएँगे, सोच पाएँगे। फिर कह रहे हैं कि यहाँ पर कुछ हम वर्ड्स दे रहे हैं जो कि आपको हेल्प करेगा, जैसे हाइट किसी ऐसी है तो हाइट में ये सारी चीज़ें कंसीडर हो जाएँगी, ठीक है। बिल्ड मतलब उसका बनावट कैसा है, पतला मोटा स्टॉकी फ्रेल, ये सारी इसकी हिंदी लिख रखी मैंने, ये सारे लिखे हैं, है ना। Lips, nose, length, hair, colour of hair, lips, face, complexion, facial feature, ठीक है, कितनी तरह की होती हैं देखो, ये सारे फीचर्स यहाँ पर लिख रखे हैं बुक में, ये देख सकते हो। उसके बाद है क्लॉथेस, कपड़े कैसे बन रखे हैं उसका भी देखो यहाँ पर लिख रखा है। चलो आगे चलते हैं। एज कैसा है, स्पेशल फीचर क्या था, डिस्क्राइबिंग पर्सनैलिटी, उसकी पर्सनैलिटी कैसी है, मतलब हैंड हार्ड वर्किंग लग रहा था या चीयरफुल लग रहा था, मतलब मज़े वाला हंसमुख था, ब्रॉड माइंडेड लग रहा था, मतलब व्यापक विचारों वाला कि काफ़ी गहन सोच रखता वो। इस तरह से आप बहुत सारी बातें यहाँ से देख के आइडिया ले सकते हो। उसके बाद समराइजिंग है, देखते हैं क्या है। Writing a good summary shows that You have understood the text well and that you can communicate it that understanding to others. कह रहे एक अच्छा सा सारांश लिखने से पता चलता है कि आपको पाठ हो, आपने पाठ को अच्छी तरह से समझ लिया है और आप उस समझ को दूसरे तक पहुंचा सकते हैं। A summary is a short paragraph that presents only the main points. ये कह रहे हैं कि एक छोटा सा पैराग्राफ है जो केवल उन मुख्य बिंदुओं को प्रस्तुत करता है। When you summarize, you your attention the theme, central idea and important details of the text. कह रहे हैं कि सारांश का छोटा पैराग्राफ है जो केवल कुछ बिंदुओं को प्रस्तुत करता है। जब आप सारांशित करते हैं, मतलब पैराग्राफ या जो पैसेज है उसको करते हैं, तो आपके दिमाग में विषय जो केंद्रीय विचार है बहुत महत्वपूर्ण उल्लेख होता है। यह सभी अनावश्यक विवरण छोड़े गए हैं, मतलब क्या है, all the unnecessary details are left out. अब देखो यहाँ पर जो भी बातें लिख रही हैं ना, इतना कुछ आप नहीं पढ़, कोई फ़ायदा नहीं है इतना खास पढ़ने का, ठीक है। तो सीधे सीधे हम कैसे लिखना है वो देख लेते हैं। पहले कह रहे हैं कि रीड the जो भी टेक्स्ट है उसको केयरफुली पढ़ो, स्पेशल अटेंशन दो स्टार्टिंग में, मिडल में और एंडिंग में। फोकस करो हेडिंग पे या सब हेडिंग पे अगर है तो। Try and understand the main theme of the text, जो टेक्स्ट का मेन थीम है उसको ट्राई करो कि क्या है, निचोड़ मिल जाएगा। फिर उसके बाद कह रहे हैं the text is very large divide into two section, है ना, थ्री सेक्शन, फोर सेक्शन, जितने सेक्शन में डिवाइड कर सकते हो डिवाइड कर सकते हो, वो कितनी बड़ी है वो उसके अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद कह रहे हैं री रीड विद ए पेंसिल, है ना, पेंसिल के साथ री रीड करें, अंडरलाइन करें जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, ठीक है, और उसको शीट पे सेपरेट कर सकते हैं, क्रॉस कर सकते हैं। उसके बाद कह रहे हैं कि once you know the text very well write down the main idea of each section. जब आप एक बार अच्छी तरीके से जान लेते हैं तो प्रत्येक खंड के मुख्य विचारों को लिख लें। अब यहाँ पर देखो बहुत सारी बातें हैं, अगर मैं ऐसे पढ़ाता रहा तो बहुत बोर हो जाओगे आप, तो वीडियो को पॉज करके एक बार पढ़ लो, समझ आता तो अच्छी बात नहीं, मतलब समझ आया तो अच्छी बात है, नहीं तो आप मुझे बताएं, मैं दूसरे तरीके से समझाऊंगा इसको, ठीक है। उसके बाद क्या है, रिवाइज द समरी, लास्ट में आप रिवाइज भी कर लो जो चीज़ें देखी है आपने। उसके बाद पॉइंट्स टू रिमेंबर, क्या पॉइंट्स याद रखने हैं वो देखने हैं। Write in the present tense, वर्तमान काल में लिखना है आपको। Include the name of the author and the title of the text, लेखक का नाम और पाठ का शीर्षक शामिल करना है। बी ब्रीफ, है ना। If you use the author's words put them in inverted commas, यदि आप लेखक के शब्दों का प्रयोग करते हैं तो उन्हें छोटे या उल्टे अल्प विराम में रखें। Do not put in any of your own thoughts, feelings और ओपिनियंस इनटू the summary. यदि आप लेखक के शब्दों का प्रयोग करते हैं तो उन्हें उल्टे अल्प विराम में रखें। अपने स्वयं के विचारों, भावनाओं या विचारों का सारांश न डालें।
ठीक है, अपनी बातें ऐसे ना डालें। उसके बाद एक्सरसाइज है यहाँ पर, ठीक है, इसमें कह रहे हैं कि given below summary of the story you have just read but some words are missing. जो आपने स्टोरी वहाँ पर पढ़ी है वही लिखी हुई है, लेकिन यहाँ पर कुछ वर्ड जो है मिसिंग है, फिल करना आपको यहाँ पर पढ़ने के बाद, मतलब लाउडली पढ़ो और फ्रेंड को सुनाओ। तो ये देखो आपकी स्टोरी है जहाँ से ली गई है, टेक्स्ट है और इसकी हिंदी बना रखी है और ये आंसर है। वीडियो को पॉज करके पढ़ लें, हम आगे चलते हैं। एक्सरसाइज टू में कह रहे हैं कि write summary of a story you have read recently. आपने जो अभी समरी, मतलब कह रहे हैं कि एक समरी लिखो किसी भी स्टोरी की जो आपने अभी पढ़ी हो फिलहाल में, हाल फिलहाल में। तो इसका आंसर देखो यहाँ पर है, ये आपने जो पढ़ा है, ये मैंने जो पढ़ा है, तो कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ यही लिखो आप, आपने जो लिखी वो लिख सकते हो। तो यहाँ पर केजिया वाली जो स्टोरी है ना लिटिल गर्ल की, वो मैंने लिख रखी है यहाँ पर, तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लें, या आपको अगर कोई और स्टोरी याद है तो लिख सकते हो उसकी समरी, ठीक है। उसके बाद let us listen 27.1। अब लिसनिंग क्या है यहाँ पर, कह रहे हैं jingles and rhymes are so easy to remember. कह रहे हैं जो जिंगल होता है, राइम्स होता है, आसानी से याद किए जा सकते हैं। You just have to hear them a few times and soon you too, you too are humming away. Given below is short rhyme. कह रहे हैं आपको उस बस उसके कुछ बार सुनना है, उसे उन्हें कुछ बार सुनना है और जल्द ही आप भी गुनगुना रहे हैं। मतलब आप जैसे गाने सुनते हो ना, थोड़ी देर बाद आपको सारी बातें याद आती हैं, आप भी गाना गाने, वही चीज़ है। कह रहे हैं कि ये सीडी या कहीं सुनो, आप फ्रेंड के साथ सुनो, स्पीड में सुनो, उनको सुनाओ। चलो पहले सुनते हैं हम। Chatter chatter talk talk like a parrot squawk squawk in a group natter natter what's that that's what's that what's the matter do say oh no what's the time gotta go must fly oh ho. ये हिंदी है यहाँ पर, मज़ा तो नहीं आएगा नहीं, इंग्लिश में ही पढ़ने में मज़ा आता है। उसके बाद एक्सरसाइज में कह रहे हैं कि after the listening the above rhyme जो आपने पढ़ा, इसमें कह रहे हैं लिस्ट बताओ वर्ड्स के जो रिपीट किए गए हैं। तो chatter talk squawk matter words, ये इसकी हिंदी है, ये रिपीट किए गए हैं। फिर कह रहा है make a list of words that you have would associated with the parrot. Parrot से क्या एसोसिएटेड है वो बताओ। जैसे chatter talk squawk group fly, ये सारे पैरेट से मिलते जुलते हैं, पैरेट के लिए हैं। List the pair of rhyming words in the rhyme, ठीक है। तो राइमिंग वर्ड पता नहीं आपको कौन कौन सा, talk squawk natter mutter no go fly high. Example of rhyming words are say pay cat bat sing ring, है ना। एग्जाम्पल ऑफ राइमिंग वर्ड्स है ये दिए हुए हैं। चलो उसके बाद डू you know है, birds are protected by the wild life protection act W P A 1972, ये एक्ट है, ठीक है। It is illegally to keep any birds in captive in a cage और any locked space except love birds and blue rock pigeons. कह रहे हैं लव बर्ड्स और ब्लू रॉक कबूतरों को छोड़कर किसी भी पक्षी को कैद में रखना अवैध है, इलीगल है। It is illegal to colour birds, As is done by bird sellers to make them look more attractive. The chemical color is toxic and possibly carcinogenic, है ना, कार्सिनोजेनिक कॉजेस कैंसर। पक्षियों को रंग जो भी है लगाते हो आप, वो अवैध है। जैसा कि पक्षी विक्रेता जो है उन्हें आकर्षक दिखाने के लिए उस पर कलर लगाते हैं। रासायनिक कलर होता है, विषैला होता है, जिससे उन्हें कैंसर का कारण भी बन सकता है। उसको क्या कहते हैं? कार्सिनोजेनिक कहते हैं। Caging, caging and displaying parrots and parakeets as fortune tellers often do is illegal and is punishable by a fine and up to five years in prison. कह रहे हैं तोते और तोते को कैद रखना, मतलब पैराकीट और तोते को कैद करना और प्रदर्शित करना, जैसे कि ज्योतिषी करते हैं, अवैध है। इसके लिए जुर्माना है, पाँच साल की सजा भी हो सकती है। Most of the birds bought and sold in India are parakeets caught from the wild. This is against the Indian Wildlife Act. Bharat में खरीदी बेचे जाने वाले अधिकांश पक्षी जंगली से जंगली से जंगल से पकड़े गए तोते हैं। यह भारतीय वन्यजीव अधिनियम के खिलाफ हैं। जो डब्ल्यू पी ए है, भारतीय वन्य जीव जीव अधिनियम, उसके खिलाफ है ये। आगे चलते हैं हम। What you have learn, आपने क्या सीखा? In this story the author Ruskin Bond shows us how human या humour can be use to convey an important message. इस कहानी में लेखक रस्किन बॉन्ड हमें दिखाते हैं कि एक महत्वपूर्ण संदेश को व्यक्त करने के लिए हास्य का उपयोग कैसे किया जा सकता है। This message, the message of this story is be kind to your pets and behave towards others as you would like them to behave towards you. इस कहानी का संदेश है आपके अपने पालतू जानवरों के प्रति दयालु रहें और दूसरों के प्रति वैसा ही व्यवहार करें जैसा आप चाहते हैं कि वे आपके प्रति व्यवहार करें, है ना। If you need or want to train your pets to something we would teach them with love and patience. कह रहे हैं कि यहाँ अगर हमें अपने पालतू जानवरों को कुछ करने के लिए प्रशिक्षित करना है या करना है तो उन्हें प्यार और धैर्य के साथ सिखाना चाहिए, सिखाना चाहिए। ऐसा नहीं कि उससे लड़ने लगे हैं या कुछ ऐसे रिएक्शन दें, है ना। We should be empathic towards animals specially pets because they depend on us. ये कह रहे हैं हमें जानवरों के प्रति सहानुभूति रखनी चाहिए, खासकर पालतू जानवरों के प्रति, क्योंकि वे हम पर निर्भर रहे हैं, क्योंकि हम ही जो देंगे वही खाएँगे वो। Empathy means understanding and feelings what others feel. जो एम्पैथी सहानुभूति का मतलब है समझना और महसूस करना कि दूसरे क्या महसूस करते हैं। You have also learn learned that nobody likes captivity and that pets too have feelings. कहने की आपने यह भी सीखा किसी को भी कैद करना पसंद नहीं है किसी को भी कैद रख करना पसंद नहीं है और पालतू जानवरों में भी भावनाएं होती हैं, उनके अंदर भी फीलिंग्स होती है, करना मतलब पैक करना भी सही नहीं है उनके लिए, उन्हें खुला छोड़ देना चाहिए। उसके बाद टर्मिनल क्वेश्चन आ गया आपका, जो कि आपने यहाँ पर पढ़ा है, उसी का आंसर, उसी के आंसर होंगे यहाँ पर सारे में। कह रहे हैं name all the birds that are mention in the story, जितने भी बर्ड्स हैं उसके नाम बताओ। तो यहाँ पर नाम लिखे हैं, आप कॉपी में नोट कर लें, ठीक है। उसके बाद कह रहे हैं कि can you think of author sorry another title of the story, एक टाइटल पूछ रहे हैं कि अगर है तो बता दो, और रीज़न भी दे रहे हैं तीस चार तीस चालीस वर्ड में जो आपको देने हैं वहाँ पर। टाइटल क्या है, अल्टरनेटिव टाइटल क्या हो सकता है, the parrot and aunt Ruby दे सकते हैं। रीज़न क्या है, this is because the story focuses या focus is on the parrot and aunt Ruby, क्योंकि फैक्ट जो इस स्टोरी में फोकस है वो तोते और आंट रूबी के बीच में है। Beside the author the prominent in the story are Aunt Ruby and the bird, इसलिए क्योंकि कहानी का फोकस तोता और मामी रूबी पर है या चाची रूबी पर। लेखक के अलावा कहानी में मुख्य है आंटी रूबी और चिड़िया, इसलिए हम इसे कर सकते हैं। In the story sometimes the author calls the bird parakeet and sometimes parrot, is that a mistake? कह रहे हैं कि कभी-कभी पैराकीट बोल रहे हैं और कभी-कभी पैरेट बोल रहे हैं वहाँ पर, तो क्या सही है क्या? तो नहीं, it's not a mistake, mistake नहीं है ना, क्योंकि पैराकीट की का फीचर अलग है, पैरेट का फीचर अलग है, ठीक है, अभी हमने ऊपर पढ़ा ही है। उसके बाद फोर्थ में कह रहे हैं do you think Aunt Ruby method of teaching the parrot to talks was correct? क्या जो भी, अ, आपको लगता है कि मामी रूबी की तोते को बात करने की शिक्षा देने का तरीका सही था? If you were Aunt Ruby how would you have taught the parrot? अगर आप उनकी जगह होते, मामी रूबी चाची रूबी की जगह, तो आप कैसे सिखाते पैरेट को? तो I don't think Aunt Ruby method was correct, हमें तो नहीं लगता कि उनका जो, अ, मेथड था वो सही था। If I were Aunt Ruby, अगर मैं होता उनकी जगह, तो I would develop a bond gently and make sure it was comfortable in the surrounding, in its surrounding. कहने कि अगर मैं उनकी जगह होता तो विकसित करता और फिर से उन्हें बात करने सिखाने की कोशिश करता, मतलब बार बार उन्हें सिखाते रहता, किसको, तोते को। मैं हमेशा उससे धीरे से बात करता रहता, सुनिश्चित करता कि वह अपने परिवेश में सहज है, मतलब जो हम जिस इन्वायरमेंट में उसे रख रहे हैं वो कंफर्टेबल है नहीं है। I would choose simple and short words to start, मैं सिंपल वर्ड सिखाता उसको, छोटा सा word. I would repeat them clearly and when enthusiasm, कह रहे मैं उसे रिपीट करता, धैर्यवान होता, बार बार दोहराता, ठीक है। I would be very patient and never get angry with my pet, है ना, पेशेंस रखता, एंग्री नहीं होता उनके तोते के प्रति। I would not scold it if it didn't learn well, I would praise it, give it a gentle pat और something special to eat if it is learn well. ये कह रहे हैं कि आ, मैं इसकी प्रशंसा करूँगा अगर वह अच्छी तरह से सीखता है तो। इसे कोमल थपथपाएँ या हाथ खाने के लिए कुछ खास देता ताकि वो और खुश हो जाए। फिर कह रहे हैं कि फ्रेज इसमें ढूंढो टेक्स्ट में, tell you that the parrot was not happy in the cage, जो कि हैप्पी नहीं था इसलिए बताना है। तो यहाँ पर अनकम्फर्टेबल पैराकीट हो गया, glared morosely in everyone and eyes getting smaller than with anger, ठीक है, ये सारे यहाँ पर यूज़ किए गए थे। उसके बाद सिक्स में सपोज करो आप पैरेट होते and somebody caged you and kept you as a pet, मतलब आपको तोता बना के या कोई भी पेट बना के जंगल में रख, सॉरी जंगल नहीं, पिंजड़े में रख देता तो आपको कैसा लगता, how do you feel, है ना, अपना आंसर दो। तो कह रहे हैं कि would not like it all. We easily see parrots in group. If I were put into clay, I would cage, I would be lonely and would miss my friends, the other parrots. I would not be able to fly like other birds. कह रहे हैं कि अगर मुझे पिंजड़े में डाल दिया जाता तो मैं अकेला हो जाता, अपने दोस्तों दूसरे तोतों को याद करता, मैं अन्य पक्षियों की तरह उड़ने में सक्षम नहीं होता। फिर सेवन्थ में कह रहे हैं कि do you think Aunt Ruby's nephew, मतलब author, made the right decision when he left the cage door open. मतलब क्या आपको लगता है कि जो भतीजा था लेखक, उन्हें पिंजड़े को जो दरवाज़ा खोल दिया, सही निर्णय लिया था उसने? What decision would you make if you were Aunt Ruby, अगर आप उसकी जगह होते तो आप कैसा करते? आपको रीज़न देना है, ठीक है, दो रीज़न देने हैं मतलब। चलो देखते हैं यहाँ पर। पहला है yes I think Aunt Ruby nephew made the right decision. I would also set the bird free because the bird was happy. जो बर्ड था वो अनहैप्पी था। Aunt Ruby was saying unkind things to do it, was sorry she was not feeding it, she was unfriendly to it. तो वो उसको खाना नहीं खिलाती थी, अनफ्रेंडली थी, इसलिए मैं, मेरा डिसीजन है वो सही था। आठवां क्वेश्चन है if you are no beauty, अगर आप सुंदर नहीं हो, ठीक है, कांट टॉक, बात नहीं कर सकते हो, गाना नहीं गा सकते, डांस नहीं कर सकते। The story begins with these words, ये जो स्टोरी है इस वर्ड से स्टार्ट होता है। But when they are repeated at the end of the story it adds humour to it and makes us laugh. Why? इस शब्द में कहानी शुरू होती है, है ना, इसी से तो शुरू होती है, लेकिन जब कहानी के अंत में दोहराया जाता है इसे तो हमें हास्य जोड़ता है, मतलब हम हंसने लगते हैं ना, ऐसा क्यों? तो यहाँ पर आंसर है at the beginning of the story Aunt Ruby tries to teach the parrot to talk. तो वो जब शुरू से सिखा रही तो सीखता नहीं, लेकिन लास्ट में जब वो भाग इसे भगाता है, ठीक है, वो सीख कर आती वापिस से इनके ऊपर ही वही थप्पड़ मारता है, मतलब वही बोलता है, तो इससे थोड़ा हमें हंसी आ जाती है, ठीक है। बाकी वीडियो को पॉज करके एक बार आंसर ये देख लो, ठीक है। हम पढ़ चुके हैं इसलिए बार बार क्या पढ़ाऊँ, अभी बोर हो जाओगे। चैप्टर भी बहुत बड़ा था, वीडियो भी काफ़ी बड़ी हो चुकी है, ठीक है। पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करें। अच्छा, ग्रामर पोर्शन जरूर पढ़ें, ठीक है, उसमें आपको मॉडल्स टेंस सारे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। मिलेंगे फिर कभी या किसी और चैप्टर में, ठीक है। Bye bye.